return स्टेटमेंट ये क्या करता है कि किसी भी फ़ंक्शन के इनसाइड से वैल्यू जो है रिटर्न करता है कॉलिंग फ़ंक्शन को। और ये कोई भी फ़ंक्शन जो होता है, अगर वैल्यू कुछ रिटर्न करता है तो उसका जो रिटर्न टाइप है वो वॉइड नहीं हो सकता। यहाँ पे क्या है रिटर्न टाइप, रिटर्न टाइप कुछ भी हो सकता है, जो भी जिस टाइप का वैल्यू ये फ़ंक्शन रिटर्न कर रहा है तो ये रिटर्न टाइप उसी तरीके का होगा। अगर ये वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा है तो यहाँ पे वॉइड होगा, अगर रिटर्न कर रहा है तो डेटा टाइप होगा। तो अब यहाँ पे इंटीजर, उसके बाद फ्लोट, डबल कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे क्या है कि नंबर ऑफ स्टेटमेंट्स जो भी हमें उस फंक्शन का पार्ट है तो उस तरीके से हम लिख सकते हैं रिटर्न स्टेटमेंट। अब इसे क्या एक जस्ट एग्जांपल है, क्योंकि इसमें कुछ है नहीं बताने के लिए, बस रिटर्न लिखना है और जो भी वैल्यू हमें रिटर्न कर देना है। यहाँ, यहाँ पे कुछ हम एक्सप्रेशन भी रिटर्न कर सकते हैं। हाँ, एक बात ध्यान रखने वाली ये है कि कभी भी हम किसी फंक्शन के अंदर से एक से ज़्यादा वैल्यू रिटर्न नहीं कर सकते। अगर एक से ज़्यादा वैल्यू रिटर्न करना हो हमें तो हम उसके लिए पॉइंटर्स यूज़ करेंगे। एक और बात है कि यहाँ पे हम रिटर्न वैल्यू भी कर सकते हैं और रिटर्न जस्ट सेमी कॉलन भी लिख सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पे कुछ भी वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहे हैं, जस्ट रिटर्न लिख रहे हैं, तो हमारा जो बस कंट्रोल चला जाएगा कॉलिंग फंक्शन के पास और कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं होगा। तो वो दोनों हम यूज़ कर सकते हैं। कई बार हम जो ब्रेक के बदले रिटर्न भी यूज़ करते हैं, तो डिपेंड करता है कि हमारी रिक्वायरमेंट क्या है। अभी एक एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पे क्या है कि ये जो है square of a number return करेगा। यहाँ पे क्या है कि मेन हो गया इंटीजर एन एस क्यू, एक वेरिएबल ले लिया जो इसमें स्क्वायर को हम स्टोर करेंगे। Scan F percent D, N में हमने वेरिएबल लिया एस क्यू स्क्वायर एन। यहाँ पे क्या है कि मैंने प्रिंट एफ नहीं किया, प्रिंट एफ वैसे कर सकते हो कि एंटर नंबर और जो भी समथिंग। यहाँ पे क्या है कि नंबर लिया, एन में स्टोर कर दिया। उसके बाद मैंने क्या किया कि स्क्वायर, यहाँ पे बाद में देखना है स्क्वायर ऑफ एन, यानी कि स्क्वायर फंक्शन को मैं कॉल कर रहा हूँ। यहाँ पे अभी क्या है कि एक वैल्यू पास कर रहे हैं, जिसका नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक हमारा वही है, हम ये देखेंगे कि ये इसमें क्या वैल्यू पास करते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं। तो स्क्वायर हो गया, इसमें एन हमने पास किया, तो एन सपोज कि हमारा यूज़र जो दिया है टू दिया है, तो ये इसमें टू कॉपी हो जाएगा और ये यहाँ पे आ जाएगा क्योंकि फंक्शन कॉल हुआ, क्योंकि यहाँ पे कॉल हुआ डायरेक्ट जंप आएगा यहाँ पे कंट्रोल इंटीजर, क्योंकि इंटीजर टाइप का वैल्यू रिटर्न कर रहा है, स्क्वायर, स्क्वायर फंक्शन हो गया। और वो जो एन है इस ए में कॉपी हो जाएगा। ए में कॉपी होने के बाद हमारा जो वैल्यू रिटर्न है तो ए में कितना हो गया टू, यहाँ पे ये कॉपी होता है, ये बस इसी फंक्शन के लिए यूज होता है। जब लोकल वेरिएबल्स और ग्लोबल देखेंगे उसमें ये क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे टू इंटू टू कितना हो गया फोर, तो रिटर्न फोर, तो यानी कि ये फंक्शन जो रिटर्न कितना करेगा फोर, तो ये फोर रिटर्न किया तो यहाँ पे जो वैल्यू आएगा यहाँ पे वो फोर आएगा। तो इसको असाइन करने के लिए हमने एक वेरिएबल लिया एस क्यू, तो एस क्यू में कितना अब स्टोर हो जाएगा फोर, और प्रिंट एफ हमने एस क्यू को प्रिंट कर दिया, हमारा फोर प्रिंट हो गया। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि मैंने यहाँ पे लिखा इंट स्क्वायर इंट सेमी कॉलन, ये डिक्लेरेशन है, ये हमारा कॉलिंग फंक्शन हो गया क्योंकि कॉल कर रहा है, ये हमारा फंक्शन डेफिनेशन हो गया।
और यहाँ पे ये फ़ंक्शन हेडर भी बोलते हैं इसको। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जब डिक्लेरेशन होता है तो यहाँ पे सेमी कॉलन होता ही होता है, और लेकिन जहाँ फ़ंक्शन डेफिनेशन रहेगा वहाँ पे सेमी कॉलन नहीं होगा। दूसरा एग्जाम्पल क्या है, ये थोड़ा सा मैं सोचा था कि हो जाएगा लेकिन नहीं हुआ, स्पेस की कमी हो गई थी इसलिए मैं मतलब थोड़ा लाइन इधर उधर हो गया है। यहाँ पे क्या है कि इंटीजर एरिया मैंने पहले ही फंक्शन डिफाइन कर दिया, तो इस केस में क्या होगा कि हमें फंक्शन डिक्लेरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि कंट्रोल मतलब जो मेन फंक्शन यहाँ से जब आएगा देखेगा कि उसको ऑलरेडी पता चल गया कॉल करने से पहले कि अच्छा ये फंक्शन है, इसका डेफिनेशन ये, इसका वर्क क्या है, तो इसलिए यहाँ पे फंक्शन डिक्लेरेशन की ज़रूरत नहीं है, जैसा कि पिछले प्रोग्राम में यहाँ पे हमें फंक्शन डेफिनि डिक्लेरेशन की ज़रूरत पड़ी थी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मेन फंक्शन पहले है, बाद में डेफिनेशन है, इसलिए यहाँ पे डिक्लेरेशन ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि जब ये स्क्वायर कॉल करेगा इसको पता ही नहीं कि स्क्वायर है कहाँ, तो उस केस में हमने यहाँ पे डिक्लेरेशन कर दिया क्योंकि इसको पता चलेगा बाद में ये फंक्शन डिफाइन है, लेकिन यहाँ पे फंक्शन ऑलरेडी डिफाइन है इसलिए यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे ये क्या कर रहा है, एरिया फाइंड कर रहा है तो स्क्वायर का, तो यहाँ ए इंटू ए रिटर्न कर देगा। और यहाँ पे पेरीमीटर, पेरीमीटर एरिया मतलब पेरीमीटर देखिए स्क्वायर का फोर इंटू ए होगा, ये रिटर्न कर देगा पेरीम। अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे मैंने लिखा मेन, यहाँ पे मेन इंटीजर एल, और यहाँ पे इंटीजर एल के अलावा और मैंने क्या यूज़ किया, सी एच यूज़ किया है, और ओके सी एच यूज़ किया है, हाँ एंटर लेंथ, तो लेंथ मैंने ले लिया डी में और उसके एल में स्टोर कर दिया। अब यहाँ पे क्या है कि दो हम शो कर रहे हैं आउटपुट में, ए, एरिया के लिए वन प्रेस करें और पेरीमीटर के लिए टू, फिर उसको हम चॉइस में ले रहे हैं। तो यहाँ पे अब सेमी कॉलन दे सकता हूँ और कुछ तो है नहीं यहाँ पे, मैंने इसीलिए नहीं दिया था कि प्रोग्राम कंप्लीट नहीं था। तो अब यहाँ पे अगर वन देता है या टू देता है तो स्विच के अंदर मैंने चॉइस को डाल दिया। अगर केस वन हो जाए तो प्रिंट क्या कर दे, area is equal to D, और यहाँ पे इसी में मैंने एरिया को कॉल कर लिया और क्या पास कर दिया, एल। तो एल लेके जाएगा, एल सपोज कि उसने फाइव दिया तो फाइव एरिया कॉल हो जाएगा विद वैल्यू ऑफ फाइव, तो ये आएगा यहाँ पे एरिया, एरिया कितना लेके आया यहाँ पे फाइव, तो फाइव इंटू फाइव कितना होगा ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे डायरेक्ट प्रिंट क्या करेगा एरिया ट्वेंटी फाइव, ब्रेक लगा दिया। लेकिन अगर उसने टू दिया पेरीमीटर चाहिए तो केस टू और पेरीमीटर वाला फंक्शन कॉल होगा, फाइव लेके आएगा तो फाइव यहाँ पे कॉपी होगा, फाइव इंटू फोर कितना हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी प्रिंट हो जाएगा। और यहाँ पे रिटर्न क्या करेगा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी फिर यहाँ पे रिटर्न होके आएगा और यहाँ पे आने के बाद पेरीमीटर कितना है ट्वेंटी, तो वो प्रिंट हो जाएगा। तो ये हमारा स्विच का करली ब्रेसेज है और ये हमारा क्लोजिंग मेन का क्लोजिंग ब्रेसेज हो गया। तो इस तरीके से हम रिटर्न स्टेटमेंट को यूज़ कर सकते हैं।